राम राम दोस्तों, लीजिए मैं फिर से हाजिर हूँ एक और रेसिपी के साथ। आज मैं लेकर आई हूँ आटे और गोंद के लड्डू, जिसमें हमने चीनी का नहीं गुड़ का इस्तेमाल किया है। तो सबसे पहले हम अपनी गोंद के बारे में जानते हैं। गोंद दो तरह की होती है। ये है गोंद जो हम सर्दियों में इस्तेमाल करते हैं, और ये दूसरी है गोंद कतीरा जो कि गर्मियों में फ़ायदेमंद होता है। दिखने में एक जैसी हैं, थोड़ा ही फ़र्क है। हम गोंद इस्तेमाल करेंगे, इसमें थोड़ी शाइनिंग होती है और ये सर्दियों में बहुत फ़ायदेमंद है शरीर के लिए। अब सबसे पहले हमने कढ़ाई में थोड़ा सा घी डाल लिया है। पिन्नी बनाने के लिए हम देसी घी का ही इस्तेमाल करेंगे। घी हमारा गर्म हो गया है और अब मैं इसमें मिला रही हूँ ये गोंद। मैंने ली है दो चम्मच गोंद। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, आप कितना डालना चाहते हैं। घी गरम कर लिया था, ठंडे घी में ना डालें, गरम घी में हम इसको भून लेंगे। हिलाते हुए भूनेंगे ताकि ये हर तरफ से अच्छे से सिक जाए, फूल जाए। अगर ये अच्छे से नहीं सिकेगी तो ये दांत में बहुत चिपकेगी, इसलिए हमने इसका ध्यान रखना है। और गैस बहुत हल्का नहीं करना है, मीडियम टू हाई ही रखेंगे ताकि ये जल्दी से बहुत अच्छे से सिक जाए। अब ये तैयार है, हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। अब ये जो थोड़ा सा घी इसमें बच गया था, इसी में हम अपने ड्राई फ्रूट रोस्ट कर लेंगे। मैंने बादाम, काजू और नारियल का बुरादा लिया है। ये छोटी कटोरी है, तीनों चीज़ें मिलाकर इसको हम दो से तीन मिनट अच्छे से भून लेंगे और इसको भी भून कर हम निकाल लेंगे। अब मैंने कढ़ाई में डाल दिया है दो बड़े चम्मच देसी घी और मैं इसमें डाल रही हूँ आटा। दो छोटी कटोरी मैंने ली है आटे की। इसको हम भून लेंगे हल्की गैस पर। आटा हमने अच्छे से भूनना है कि इसका कच्चापन निकल जाए। तेज़ गैस पर बिल्कुल नहीं भूनेंगे क्योंकि हम पिन्नियाँ बना रहे हैं, थोड़ी सी मेहनत तो हमें करनी ही है। इसमें घी थोड़ा ज़्यादा ही पड़ता है। आप एक साथ डालना चाहें तो एक साथ शुरू में ही ज़्यादा सा घी डाल दें। मैं थोड़ा थोड़ा करके दो तीन बार में डालूँगी क्योंकि मैं कोशिश करूँगी जितने कम से कम घी में मैं बना सकूँ उतना ही डालूँ। दो चम्मच मैं डाल चुकी हूँ और इसे मैं मीडियम गैस पर भून रही हूँ लगातार हिलाते हुए। इसे छोड़ना नहीं है। ये ज़रा सा देखिए मैंने छोड़ा तो नीचे लगना शुरू हो गया है। इसे हमने बिल्कुल नहीं छोड़ना है, हिलाते रहना है। इसमें घी भी कम है तो इसे हम बिल्कुल साथ साथ हिलाते रहेंगे।
हर तरफ से, चारों तरफ से, साइडों से उतारते हुए अच्छे से हम इसको तब तक भूनेंगे जब तक ये लाइट ब्राउन ना हो जाए कलर में, अच्छी सी खुशबू ना आनी शुरू हो जाए इसमें। मैं एक चम्मच घी अब इसमें और मिला रही हूँ। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ऐसे ही हल्की आंच पर भूनते रहेंगे हम इसको। इसे हमने तब तक भूनना है जब तक ये बहुत प्यारा सी कलर ना दे दे और खुशबू भी इसकी बहुत बढ़िया सी आनी शुरू हो जाती है। इतना भी हमें डार्क नहीं करना है कि ये डार्क हो जाए, जल जाए, इसमें लड्डू में जले हुए की स्मेल आनी शुरू हो जाए। इस चीज़ का हमें बहुत ध्यान रखना है, बहुत ध्यान से हमें इसको भूनना है। अब ये लग रहा है थोड़ा भुना भुना सा, बढ़िया सा लग रहा है, मॉइस्ट हो गया है एकदम। अगर आप इसमें थोड़ा सा घी और मिलाना चाहते हैं तो मिला सकते हैं। तीन बड़े चम्मच के करीब मैंने घी इसमें डाल लिया है और ये अच्छे से भुनता जा रहा है। कलर भी बहुत प्यारा आ गया है, खुशबू भी बहुत अच्छी आनी शुरू हो गई है। अब हम इसको भी निकाल लेंगे कढ़ाई में से। अब मैं कढ़ाई में फिर थोड़ा सा घी डाल रही हूँ। इसमें हम गुड़ मेल्ट करेंगे। मैंने पौनी कटोरी गुड़ लिया है कद्दूकस करके। ये जो कटोरी मैंने आटे के नाप की ली थी वही कटोरी है। ये बहुत छोटे साइज़ की मेरी कटोरी है। आप जो नाप लें जिस कटोरी का वो एक ही रखें। इसको हम हल्की गैस पर ही मेल्ट कर लेंगे, हिलाते हुए, चिपके ना ये। अगर आप चाशनी में बनाना चाहते हैं तो घी ना डालकर इसमें थोड़ा सा पानी डालकर चाशनी बनाकर भी आप लड्डू बना सकते हैं। चाशनी वाले लड्डू में घी और भी कम डलता है, पर मैं चाशनी में नहीं बना रही हूँ। ये गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है। तीन चार मिनट लगे हैं इसे मेल्ट होने में। अब हम गैस अपना बंद कर देंगे, इंडक्शन ऑफ कर देंगे और ये हम अपना भुना हुआ आटा इसमें मिला लेंगे। और वो जो गोंद और ड्राई फ्रूट हमने रोस्ट किया था उसे हम ग्राइंड कर लेंगे। मैंने बिल्कुल दरदरा सा ग्राइंड कर लिया है। आप अगर ड्राई फ्रूट मोटे रखने चाहते हैं तो आप इसके साथ ग्राइंड ना करें, अलग ही रख लें।
अब ये सारा हमने बीच में डाल दिया है। अब मैं मिला रही हूँ थोड़ी सी किशमिश। किशमिश हमें सबको बहुत पसंद है, इसलिए ज़रूर मिलाएंगे हम इसमें। और अब हम सब सामान को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से चलाते हुए हम सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक साथ कर लेंगे ताकि हमारे लड्डू बढ़िया से तैयार हो जाएं। अब ये सारा हमारा मिक्स हो गया है। हम हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं। ठंड बहुत ज़्यादा है, मटेरियल एकदम से ठंडा होना शुरू हो जाता है और हमने जो पिनियाँ बनानी है हल्के गरम की ही बना लेनी है, इसको ठंडा नहीं करना है। ये देखिए, ये अभी ड्राई ड्राई सा लग रहा है, पर इसको जैसे ही हम हाथ से प्रेस करेंगे तो इसका मॉइस्चर रिलीज़ होगा और पिन्नी बहुत आराम से बनती जाएगी। थोड़ी सी क्वांटिटी में हम हाथ में ले लेंगे और अच्छे से प्रेस करते हुए बढ़िया सा लड्डू की शेप दे देंगे। गोल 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 लड्डू हाथ में घुमाते हुए हम बना लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया सा लड्डू तैयार होता जा रहा है। ये बढ़िया तो है ही, फ़ायदेमंद बहुत है। गोंद कितना फ़ायदेमंद होता है सभी जानते हैं। ये आँखों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है, सर्दियों में शरीर को गर्मी देता है और इतने इसके फ़ायदे हैं कि गिनाने भी मुश्किल हैं। ये हमारे गोल गोल से लड्डू तैयार हो गए हैं फ़ायदेमंद से। इसमें करीब मेरे बीस इक्कीस लड्डू बने हैं इस क्वांटिटी में, मीडियम साइज़ के। बहुत बड़े साइज़ के नहीं बनाती हूँ मैं, मीडियम साइज़ रखती हूँ। तो आप जितने बनाना चाहें उसके हिसाब से अपनी क्वांटिटी को एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए, और इस बात का ध्यान रखें कि हमें मटेरियल को ठंडा नहीं होने देना है। सारे लड्डू तैयार हैं। सुबह एक दूध के साथ खाएं और मुझे याद करें। Thanks for watching my dear.